हेलो प्यारे बच्चों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा दसवीं गणित की प्रश्नावली आठ दशमलव एक प्रश्न संख्या आठ से।
प्रश्न संख्या आठ को पढ़ते हैं। यदि तीन कोट ए बराबर है चार तो जांच कीजिए कि एक माइनस टेंजेंट का वर्ग ए बटे एक जमा टेंजेंट वर्ग ए बराबर होगा कोस स्क्वेयर ए घटा साइन स्क्वेयर ए, ये है या नहीं, ये मैं बताना है। दिया लिखो पहले, यहाँ से हमारे पास हो जाएगा कोट ए बराबर चार बटे तीन। यहाँ पर हमने एक त्रिभुज बनाई है समकोण ए बी सी, जो बी के ऊपर क्या है समकोण। कोट थीटा बराबर होता है आधार बटे लंब, मैंने पीछे भी आपको बताया था। टेंजेंट होता है लंब बटे आधार, तो हमारा कोट हो जाएगा लंब का उल्टा एल ए एल बटे के के ए, इसको आपने ध्यान में रखना है। तो यहाँ से कोट हो जाएगा आधार बटे लंब कोट ए। अब कोट ए हमारा कोण ए ये है, तो इसके सामने जो भुजा होगी वो हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा आधार। तो कोट ए आधार बटे लंब, आधार हमारा है ए बी बटे लंब हमारा है बी सी। अब हमें कोट दे रखा है, कोट ए बराबर है चार बटे तीन और कोट ए बराबर है ए बी बटा बी सी, तो यहाँ से हम ए बी बटा बी सी को लिख सकते हैं चार बटे तीन, क्योंकि हमारा जो ए बी बटा बी सी किसके बराबर है, कोट ए के बराबर, और कोट ए बराबर है चार बटे तीन दिया हुआ है। तो यहाँ से ए बी तो हो जाएगा हमारा चार एक्स मान लिया हमने, और बी सी हमारा हो जाएगा तीन एक्स। अब ए बी पता है, बी सी पता है, अब निकालेंगे हम ए सी, तीसरी भुजा कर्ण, वही पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। पाइथागोरस प्रमेय होती है कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग। तो यहाँ पर कर्ण हमारे पास है ए सी, कर्ण का वर्ग बराबर आधार ए बी जमा लंब बी सी। ए बी का मान हमारे पास है चार एक्स, चार एक्स का हम वर्ग करेंगे क्योंकि ए बी का वर्ग है, चार एक्स का वर्ग हो जाएगा सोलह एक्स का वर्ग जमा बी सी, बी सी तीन एक्स है तो बी सी का वर्ग हो जाएगा तीन एक्स का वर्ग नौ एक्स की दो। यहाँ से हमारे पास बच्चों ए सी का वर्ग आ जाएगा सोलह और नौ पच्चीस, यानी पच्चीस एक्स का वर्ग। दोनों तरफ क्या कर देंगे वर्गमूल, वर्गमूल करने से ए सी बराबर हो जाएगा पाँच एक्स। अब हमारे पास इस समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मान हैं, अब हम आराम से इसको जांच करके दिखा सकते हैं। अब हम इसकी जांच करेंगे। एक घटा टेंजेंट स्क्वायर ए बटे एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए। पहले हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलते हैं, आप दोनों को साथ साथ भी ले सकते हैं, एक एक करके भी इनको जांच कर सकते हैं। तो पहले हम लेफ्ट हैंड साइड इसका बायां पक्ष लेते हैं।
एक घटा। अब देखो यहाँ से हम टेंजेंट स्क्वायर ए का मान रखेंगे। हमारे पास कोट ए है चार बटा तीन, तो टेंजेंट ए क्या हो जाएगा, टेंजेंट होता है कोट का उल्टा, तो टेंजेंट ए यहाँ से हमारे पास हो जाएगा तीन बटे चार, तो तीन बटे चार का वर्ग बटे एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए, वही यहाँ पर टेंजेंट ए का मान है तीन बटे चार उसका वर्ग स्क्वायर, ये आ जाएगा एक घटा तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, एक जमा तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम आएगा सोलह, सोलह घटा नौ, इसी प्रकार नीचे लघुत्तम आएगा सोलह, सोलह जमा नौ, सात बटे सोलह, नीचे आ जाएगा पच्चीस बटे सोलह, ये कट जाएगा सात बटे पच्चीस। ये हमारे पास आया है इस बाएं पक्ष का मान। अब निकालेंगे दाएं पक्ष का मान। अगर इसका मान भी सात बटे पच्चीस आ जाएगा तो ये बराबर होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो इसको हल करते हैं। कोस स्क्वायर ए, अब यहाँ पर हम कोस ए का मान निकालेंगे। अब देखो कोस ए बराबर होता है आधार बटे कर्ण, आधार यहाँ पर है ए बी, कर्ण यहाँ पर है ए सी, इसका वर्ग घटा sine square A, sine A निकालेंगे पहले हम। साइन ए होता है लंब बटे कर्ण, लंब है बी सी, कर्ण है ए सी, इसका वर्ग करेंगे क्योंकि यहाँ पर वर्ग है। अब ए बी उनके बी सी के और ए सी के मान रखेंगे। ए बी का मान हमारे पास है, देखो यहाँ पर ये रहा ए बी बराबर चार एक्स, तो ए बी का वर्ग हो जाएगा सोलह एक्स का वर्ग बटे ए सी का वर्ग है, ए सी कितना है पाँच एक्स, तो इसका वर्ग पच्चीस एक्स का वर्ग घटा बी सी, बी सी हमारे पास है तीन एक्स, बी सी का वर्ग नौ एक्स का वर्ग बटे ए सी, ए सी है पाँच एक्स, पाँच एक्स का वर्ग हो जाएगा पच्चीस एक्स का वर्ग, ये कट जाएगा ऊपर नीचे, सोलह बटे पच्चीस घटा नौ बटे पच्चीस। यहाँ पर इसका हम लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम हमारे पास आ जाएगा पच्चीस, सोलह घटा नौ, सात बटा पच्चीस। आर एच एस हमारा जो दायां पक्ष था वो भी सात बटे पच्चीस आया है और हमारा जो बायां पक्ष था वो भी हमारा सात बटे पच्चीस था, यानी दोनों पक्ष दायां पक्ष और बायां पक्ष क्या हो गए बराबर। तो यहाँ से कह देंगे कि दोनों पक्ष आपस में क्या हैं बराबर। प्रश्न संख्या नौ को पढ़ते हैं। त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेंजेंट ए बराबर है एक बटा वर्गमूल तीन तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर हम पहले त्रिभुज बनाएंगे।
इसको ए मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं, या आप इसको ए भी ले सकते हैं इसको सी ले सकते हैं, जैसा आपका मन करे। यहाँ पर कोई पाबंदी नहीं, आप ए या सी किसी को भी ले सकते हैं, लेकिन बी हमें सिर्फ समकोण को ही लेना है, ये ध्यान रखना आपने। टेंजेंट ए बराबर एक बटा वर्गमूल तीन, जो टेंजेंट ए बराबर होता है लंब बटे आधार, तो यहाँ पर हमारा टेंजेंट ए ए ये है तो लंब हो जाएगा बी सी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि टेंजेंट ए बराबर बी सी लंब बटे आधार, आधार हो जाएगा ए बी। ये अब यहाँ से इन दोनों से हम ये कह सकते हैं कि बी सी बटे ए बी बराबर है एक बटा वर्गमूल तीन। वहाँ पर अनुपात हमारे पास, अब यहाँ पर हमारे पास ये अनुपात हो गया बी सी बटा ए बी एक बटा वर्गमूल तीन। तो यहाँ से हम कह सकते हैं बी सी बराबर है एक्स, एक एक्स, और ए बी बराबर है वर्गमूल तीन एक्स। इनको हम मान लेते हैं। अब हम यहाँ पर निकालेंगे ए सी का मान, क्योंकि हमें इन दो का मान पता चल गया, ए सी का मान हमें पता नहीं है। ए सी कर्ण का मान निकालेंगे। तो ये त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज में हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग। तो ए सी का वर्ग कर्ण का वर्ग हो जाएगा आधार का वर्ग, आधार है ए बी जमा लंब का वर्ग, लंब है बी सी। ए बी हमारे पास है वर्गमूल तीन एक्स, इसका वर्ग जमा बी सी, बी सी है एक्स, इसका वर्ग। ये हो जाएगा वर्गमूल तीन का वर्ग तीन, एक्स का वर्ग एक्स की दो जमा एक्स की दो, चार एक्स की दो। ए सी का वर्ग बराबर है चार एक्स की दो, दोनों तरफ वर्गमूल कर देंगे। ए सी बराबर हो जाएगा, वर्गमूल से वर्ग कट जाता है, चार एक्स की दो का वर्गमूल हो जाएगा दो एक्स। तो हमारे पास ए सी का मान आ गया दो एक्स। अब हमारे पास त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मान हैं। अब हम कोई भी मान आराम से निकाल सकते हैं। पहला पार्ट करेंगे पहले हम, पहला पार्ट है साइन ए कोस सी जमा cos A sine C. Sine A, sine A का मान क्या होगा? साइन ए होता है लंब बटे कर्ण, ए हमारा ये है, तो लंब क्या हो जाएगा? लंब हो जाएगा बी सी बटे कर्ण, कर्ण क्या है ए सी गुणा कोस सी। अब देखो यहाँ पर कोण है वो बदल गया, अब कोण हमारा ए नहीं कोण सी हो गया, यहाँ पर लंब भी बदल जाएगा। कोस सी होता है आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। अब हमारा आधार क्या होगा? हमारा आधार हो जाएगा बी सी, क्योंकि हमारा लंब हो गया। अभी सी के सामने वाला क्या होगा? लंब ए बी, तो आधार क्या हो जाएगा? बी सी बटे कर्ण क्या है? ए सी जमा कोस ए। अब यहाँ पर लेना हमें ए, कोस ए आधार बटे कर्ण। अब हमारा आधार क्या होगा? ए के सामने वाला लंब, तो ये क्या हो जाएगा? आधार ए बी बटे ए सी गुणा साइन सी। अब हम कोण सी को देखेंगे, सी के सामने क्या होगा? लंब, ये क्या होगा? आधार। साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब हो जाएगा ए बी और कर्ण है ए सी। आपने बच्चों ये ध्यान रखना है कि आप किसका अनुपात निकाल रहे हैं, ए का या सी का। अगर ए का निकाल रहे हैं तो फिर ए के सामने वाली लंब होगी, दूसरी फिर आधार, और फिर जो सबसे बड़ी भुजा है वो कर्ण। अगर आप निकाल रहे हो साइन सी तो फिर आपने सी को देखना है, सी के सामने वाला क्या हो जाएगा? लंब, और वो भुजा दूसरी हो जाएगी आधार, और सबसे बड़ी हो जाएगी कर्ण। अब इनके मान रखेंगे हम। बी सी बटा ए सी, बी सी का मान हमारे पास है एक्स बटे ए सी, ए सी का मान हमारे पास है दो एक्स गुणा बी सी, बी सी बटा ए सी, बी सी है एक्स, ए सी है दो एक्स जमा ए बी बटा ए सी, ए बी है वर्गमूल तीन एक्स बटे ए सी दो एक्स गुणा ए, ए बी बटा गुणा है ए बी बटा ए सी, ए बी है वर्गमूल तीन एक्स बटे ए सी दो एक्स, ये हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक्स गुणा एक्स, एक्स की दो, अब गुणा कर लीजिए ऊपर ऊपर की नीचे की नीचे वाले के साथ, ऊपर वाले की ऊपर वाले के साथ, दो एक्स गुणा दो एक्स चार एक्स की दो जमा वर्गमूल तीन एक्स गुणा वर्गमूल तीन एक्स तीन एक्स की दो बटे दो एक्स गुणा दो एक्स चार एक्स की दो, ये एक्स की दो से ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, ये हमारे पास आएगा एक बटा चार जमा तीन बटा चार, लघुत्तम लेंगे चार, एक जमा तीन चार बटे चार यानी कि एक। इसका दूसरा पार्ट करते हैं, कोस ए कोस सी घटा साइन ए साइन सी। तो कोस ए का मान रखेंगे पहले, कोस ए क्या हो जाएगा, कोस होता है हमारे पास आधार बटे कर्ण, आधार यहाँ पर क्या हो जाएगा कोस ए के लिए, ए के सामने वाला तो क्या होगा लंब, तो आधार क्या होगा ए बी, आधार बटे कर्ण, कर्ण क्या है ए सी गुणा फिर है कोस सी। अब देखें हम कौन सी को, सी के सामने वाला लंब और ये क्या होगा आधार, आधार बटे कर्ण, बी सी बटे ए सी घटा साइन ए। अब देखेंगे कौन ए के, कोण ए के लिए, कोण ए हमारा ऊपर ये है, ये वाला कोण क्या हमारा ऊपर वाला ए, तो साइन ए, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो ए के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी लंब, तो बी सी क्या हो जाएगा लंब, कर्ण हमारा ए सी लंब है हमारा बी सी, कर्ण है ए सी गुणा साइन सी। अब देखो सी कोण यहाँ पर है तो सी के सामने वाली भुजा होगी लंब, तो लंब बटे कर्ण, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो ए बी बटे ए सी ये हो जाएगा। इसको आगे हल कर लेते हैं, इसके अंदर मान रखेंगे। अब ए बी का मान हमारे पास है वर्गमूल तीन एक्स, वर्गमूल तीन एक्स बटे ए सी, ए सी है दो एक्स गुणा बी सी, बी सी हमारे पास है एक्स, ए सी है दो एक्स घटा बी सी, बी सी का मान है एक्स बटे ए सी दो एक्स गुणा ए बी बटा ए सी, ए बी है वर्गमूल तीन एक्स बटा ए सी है दो एक्स। यहाँ से हम एक्स से एक्स काट देंगे ऐसे, ये कट जाएगा, गुणा भी कर सकते हैं आप, काट भी सकते हैं। यहाँ बचेगा वर्गमूल तीन बटे दो गुणा एक बटे दो घटा एक बटा दो गुणा वर्गमूल तीन बटे दो, ये बचेगा। गुणा कर लेते हैं, वर्गमूल तीन बटे चार घटा वर्गमूल तीन बटे चार, ये आ जाएगा जीरो। प्रश्न संख्या दस है, त्रिभुज पी क्यू आर में क्यू समकोण है जबकि पी आर जमा क्यू आर बराबर है पच्चीस सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर है पाँच सेंटीमीटर, तो साइन पी, कोस पी और टेंजेंट पी के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बच्चों में दिया हुआ है कि पी आर जमा क्यू आर बराबर है पच्चीस सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर है पाँच सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि पी आर हमारे पास है एक्स। हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, एक्स का मान निकालेंगे, जिससे हमारे पास तीनों भुजाओं का मान आ जाएगा। यहाँ पर हमें सिर्फ पी क्यू दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, हमें न आर क्यू का पता न हमें पी आर का पता। हाँ, ये पता है कि पी आर जमा क्यू आर, पी आर और क्यू आर का जोड़ पच्चीस दे रखे हैं हमें त्रिभुज पी क्यू आर में। पी क्यू आर हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में हम लगाएंगे पाइथागोरस प्रमेय। कर्ण का वर्ग, कर्ण हमारे पास है पी आर वर्ग बराबर आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग जमा लंब है पी क्यू, ये हो जाएगा हमारे पास। यहाँ पर बच्चों हमारे पास जो पी आर है वो एक्स है, हमने इसको एक्स माना है, तो यहाँ पर हमारे पास जो क्यू आर है वो हो जाएगा पच्चीस घटा पी आर यानी पच्चीस घटा एक्स, क्योंकि हमने पी आर को एक्स मान लिया, पी आर क्या मान लिया एक्स, तो क्यू आर हो जाएगा पच्चीस घटा एक्स, वो रखेंगे यहाँ पर। यहाँ पे कर लेते हैं हम, दोबारा से मान रखते हैं इसका। एक्स का वर्ग बराबर क्यू आर, क्यू आर हमारे पास है पच्चीस घटा एक्स का वर्ग जमा पी क्यू, पी क्यू दे रखे हमें पाँच, पाँच का वर्ग, ये हो जाएगा हमारे पास ए माइनस बी का वर्ग, ए का वर्ग छः सौ पच्चीस जमा बी का वर्ग घटा दो ए बी, दो गुणा पच्चीस गुणा एक्स जमा पाँच का वर्ग पच्चीस। तो हमारे पास यहाँ एक्स का वर्ग बराबर हो जाएगा छः सौ पच्चीस जमा एक्स का वर्ग घटा पचास एक्स जमा पच्चीस, ये कट जाएगा। जीरो बराबर छः सौ पच्चीस जमा पच्चीस घटा पचास एक्स। यहाँ से हमारे पास जीरो बराबर छः सौ पच्चीस जमा पच्चीस छः सौ पचास घटा पचास एक्स, या पचास एक्स बराबर छः सौ पचास, एक्स का मान यहाँ से आ जाएगा तेरह। एक्स हमने माना था पी आर को, तो पी आर बराबर हो गया तेरह सेंटीमीटर, इसमें रख देंगे यहाँ पर, यहाँ से हमारे पास क्यू आर आ जाएगा पच्चीस घटा एक्स, पच्चीस घटा तेरह बारह। तो इस प्रकार हमारे पास पी आर का मान आ गया तेरह सेंटीमीटर, क्यू आर का मान आ गया बारह सेंटीमीटर और पी क्यू का मान हमें पाँच दिया हुआ था। तो इस प्रकार हमारे पास त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मान निकल गए। अब हम आराम से इसको प्रत्येक अनुपात को निकाल सकते हैं। सबसे पहले लेंगे हम साइन पी। साइन पी बराबर होता है, अब देखो यहाँ पर साइन पी है, अब यहाँ पर बच्चों आपने ध्यान ये देना है कि साइन पी पूछा है तो इसको हम मान लेंगे अब कोण पी हमारा कोण ये हो जाएगा। साइन होता हमारे पास, मैं लिख देता हूँ यहाँ फिर एल ए एल बटे के के, तो यहाँ से साइन पी होगा लंब बटे कर्ण, लंब हमारा हो जाएगा क्यू आर बटे कर्ण, कर्ण हो जाएगा पी आर, क्यू आर हमारे पास है बारह और पी आर है तेरह, ये हो जाएगा साइन पी का मान। फिर है कोस पी, कोस पी होगा आधार बटे कर्ण, आधार हमारा क्या होगा, ये हमारा लंब है, आधार क्या होगा पी क्यू बटे कर्ण, कर्ण है पी आर, पी क्यू कितना हमारे पास, पी क्यू का मान है पाँच दिया हुआ हमें, बटे पी आर, पी आर हमारे पास तेरह, तो पाँच बटे तेरह हो जाएगा। अब निकालेंगे टेंजेंट पी। टेंजेंट पी क्या होता है, लंब बटे आधार। लंब हमारा हो जाएगा क्यू आर, आधार है हमारा पी क्यू। क्यू आर का मान था बारह बटे पी क्यू, पी क्यू का मान दिया हुआ था हमें पाँच, तो बारह बटे पाँच। तो ये हमारे साइन पी, कोस पी और टेंजेंट पी तीनों के मान हो जाएंगे, इनको हम आसानी से निकाल सकते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है बच्चों, बताइए कि निम्न कथन सत्य है या असत्य है, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। इसका पहला पार्ट है कि टेंजेंट ए का मान हमेशा ही एक से कम होता है। टेंजेंट ए का जो मान होता है हमेशा क्या होता है, एक से कम। ये बताना है कि सत्य है या असत्य है। तो बच्चों देखो, टेंजेंट ए का मान इसने कहा है कि हमेशा ही छोटा होता है किससे, एक से। ये कथन दिया हुआ है, इसकी जांच करेंगे हम। हम ले लेते हैं टेंजेंट पैंतालीस डिग्री, इसका मान होता है एक। अब यहाँ पर तो टेंजेंट पैंतालीस का मान क्या हो गया, एक। एक और ले लेते हैं हम टेंजेंट साठ डिग्री, इसका मान होता है वर्गमूल तीन, वर्गमूल तीन होता है एक दशमलव सात तीन दो। यहाँ पर बच्चों जो पहला मान है पैंतालीस का वो एक है और दूसरा मान है वो एक से क्या है, बड़ा है। जबकि कथन में दिया हुआ है कि टेंजेंट का मान हमेशा एक से छोटा होता है, हमेशा एक से छोटा नहीं होता। ये कथन क्या है, फॉल्स है, गलत है, असत्य है ये। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, असत्य। सेकंड पार्ट करते हैं इसका। सेकंड पार्ट बच्चों की ए के किसी मान के लिए सिकेंट ए बराबर होगा बारह बटे पाँच। देखो हमारे पास जो सिकेंट होता है, हम अगर बात करें सिकेंट जीरो डिग्री की, तो सिकेंट जीरो डिग्री का जो मान होता है वो होता है एक। फिर इसके बाद हम लेते हैं सिकेंट तीस डिग्री। सिकेंट तीस डिग्री का मान हमारे पास हो जाएगा दो बटे वर्गमूल तीन। फिर हम बात करें सिकेंट पैंतालीस डिग्री, सिकेंट पैंतालीस डिग्री का मान होता है वर्गमूल दो और वर्गमूल दो होता है एक दशमलव चार। सिकेंट साठ डिग्री का मान होता है दो। तो बच्चों हम यहाँ देख रहे हैं कि सिकेंट का जो मान है वो क्या है, लगातार बढ़ रहा है। ये यहाँ पर एक मान है, फिर ये यहाँ पर एक से क्या है, बड़ा है, फिर यहाँ पर ये एक से बड़ा है, आगे चल के फिर मान दो हो गया। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो सिकेंट का मान क्या है, बढ़ता जा रहा है। और ये जो बारह बटे पाँच है ये हमारे पास आएगा दो दशमलव चार।
दो दशमलव चार। तो ये दो से क्या मान बड़ा है। तो यहाँ पर हमारे पास सिकेंट का मान है वो जैसे जैसे कोण का मान, जैसे जैसे ए का मान बढ़ रहा है वैसे वैसे सिकेंट का मान भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो किसी न किसी मान के लिए यहाँ पर जो सिकेंट ए है उसका मान दो दशमलव चार जरूर होगा। तो ये क्या हो जाएगा, सत्य। तीसरा पार्ट है बच्चों, उसमें कहा है कि कोसिकेंट ए को हम कोस ए लिख सकते हैं। ए को हम लिख सकते हैं कोस ए, ये कहा है। तो बच्चों ये क्या है, बिल्कुल ही असत्य है। क्यों असत्य है? क्योंकि यहाँ पर कोसिकेंट अलग है और कोस अलग है। कोस हमारा जो होता है कोस को हम बोलते हैं कोसाइन। कोस क्या होता है, कोसाइन। कोसाइन का संक्षिप्त रूप है, कोसाइन का छोटा रूप है कोस, लेकिन कोस होता है वो कोसिकेंट नहीं हो सकता। कोसिकेंट होता है वो अलग होता है और कोस होता है वो अलग होता है। तो यहाँ पर हम कोसाइन के लिए हम यूज करते हैं, जो कोसाइन है उसका संक्षिप्त रूप, उसका छोटा रूप कोस ए है, ना कि कोसिकेंट ए का छोटा रूप कोस ए है। तो ये क्या हो जाएगा, असत्य। चौथा पार्ट है कि जो कोट ए है वो कोट और ए की गुणा है, का गुणनफल है। कोट और ए की गुणा है, गुणनफल है। ये भी क्या है बच्चों, असत्य है। हम कोट ए को कोट गुणा ए नहीं ले सकते, क्योंकि कोट या साइन या टेंजेंट बिना ए के कुछ भी नहीं है। कोट होगा या साइन होगा या टेंजेंट जो भी होगा उसके साथ कोई ना कोई कोण जरूर मिलेगा, ए बी या सी थीटा जो भी। अकेला कोट, अकेला साइन, अकेला टेंजेंट आपको कहीं नहीं दिखाई देगा, कहीं नहीं मिलेगा आपको। तो जो कोट ए होता है उसको हम कोट गुणा ए नहीं लिख सकते। कोट ए इकट्ठा बोला जाएगा, कोट ए वो कोट का और ए की आपस में गुणा नहीं है। तो ये क्या होगा, असत्य। पांचवा भाग है इसका कि किसी कोण ए के लिए साइन थीटा बराबर होगा चार बटे तीन। तो ये भी बच्चों क्या है, असत्य है। क्यों असत्य है? क्योंकि जो साइन होता है, साइन थीटा होता है, उसका जो मान होता है वो जीरो से लेकर के एक तक होता है। आपने देखा होगा कि साइन जीरो होता है जीरो, फिर इसके बाद साइन पैंतालीस होता है एक बटा वर्गमूल दो, फिर साइन साठ डिग्री होता है वर्गमूल तीन बटा दो, साइन नब्बे होता है वो होता है हमारे पास एक। तो यहाँ पर साइन का मान क्या है, जीरो से लेकर के एक तक है, और ये मान क्या है, एक से बड़ा, तो ये भी क्या है, असत्य। तो हमारी प्रश्नावली यहाँ पर समाप्त होती है।